हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये आपका ईवीएस के जो 1000 प्रश्नों की सीरीज चल रही थी उसका वीडियो नंबर टू होगा, ये Day 2 होगा। इसमें आज हम क्वेश्चन नंबर 21 से लेके क्वेश्चन नंबर 40 तक करने वाले हैं। सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के हैं, बाकी बहुत सारे क्वेश्चंस जो आपके हैं प्रीवियस ईयर के हैं और प्रीवियस ईयर में जैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके ईवीएस में उस पर आधारित क्वेश्चन लिए गए हैं। तो शुरू करते हैं अपने वीडियो को। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए। पहले आप इस क्वेश्चन की पीडीएफ को telegram channel से अपलोड मतलब डाउनलोड कर लीजिए, फिर उसके बाद अपने 20 क्वेश्चन का आंसर खुद से कहीं पे लिखिए करिए, उसके बाद वीडियो देखिए और उसका देखिए कि आपको कितने क्वेश्चन आए हैं, तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। क्वेश्चन नंबर 21 है कि एगमार्क का संबंध किससे है। देखिए, एगमार्क आपको पता होगा, एक इसका संबंध जो है वो गुणवत्ता से है। एक प्रमाणित चिन्ह है जो भारत में कृषि खाद्य पदार्थों पर लगाया जाता है। एगमार्क शुद्ध रूप से खाद्य पदार्थों से जुड़ा हुआ एक चिन्ह है, प्रमाणित चिन्ह है। तो इसका राइट आंसर होगा गुणवत्ता से, ऑप्शन नंबर फर्स्ट राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 22 है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य हैं। वैसे 15 सदस्य होते हैं, जिसमें से 5 स्थायी सदस्य होते हैं, 10 अस्थायी सदस्य होते हैं। तो यहाँ पे स्थायी सदस्य के बारे में पूछा है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 3 5 हो जाएगा। कौन कौन से वो 5 स्थायी सदस्य हैं, उनका नाम पता होना चाहिए। इसमें भारत सम्मिलित नहीं है, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, चीन और फ्रांस सम्मिलित हैं। तो ये 5 नाम भी आपको याद होने चाहिए। इसका राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर 3 लगाना है। क्वेश्चन नंबर 23 की ओर बढ़ते हैं कि विश्व की लघु संसद भी किसे कहा गया है। देखिए, इसमें से महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, ये सारे यूएनओ के पार्ट हैं। तो इसमें से जो महासभा है उसे लघु संसद भी कहा गया है, क्योंकि इसमें सभी देशों के प्रतिनिधि सम्मिलित होते हैं, इसलिए इसे लघु संसद भी कहा जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 की ओर बढ़ते हैं कि हुसैन सागर झील किस राज्य में स्थित है। चार ऑप्शन है, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, महाराष्ट्र, केरल। तो इसमें से जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा। अब इस क्वेश्चन को कुछ बताने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आपको याद रखना है कि हुसैन सागर झील आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ठीक है, तो आपको क्या है कि आंखें बंद कर कर हंसना है सागर के जैसे, ऐसे याद कर ली। तो हुसैन मतलब हंसना है, आंखें बंद करना मतलब आंध्र, ऐसे याद कर लेना है। अगला है कि माउंट सेंट हेलेना द्वीप जो एक सक्रिय ज्वालामुखी है कहाँ स्थित है? जापान, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका या फिर चिली। तो ये आपका संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। याद रखिएगा, माउंट सेंट हेलेना द्वीप जो सक्रिय ज्वालामुखी है वो संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है, option number three. Question number 26 है कि हम्बनटोटा बंदरगाह किस देश में स्थित है?
देखिए हम्बनटोटा बंदरगाह जो है आपका वो श्रीलंका देश में स्थित है, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर टू करेक्ट करेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की ओर बढ़ते हैं कि सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान आपका राजस्थान में स्थित है, ठीक है, इसे याद रखें, ऑप्शन नंबर थ्री सरिस्का, तो याद रखिएगा सरिस्का राज, सरिस्का मतलब सरिता नाम से राज करती हैं उद्यान में, तो राजस्थान याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की बात करते हैं कि शिक्षक की सबसे बहुमूल्य नीति है उसकी। देखिए चार ऑप्शन दिए, सेवा, वेतन, गर्व, छात्रों का विश्वास, तो इसमें से कंफर्म है कि ऑप्शन नंबर चार होगा छात्रों का विश्वास। छात्रों का विश्वास ही शिक्षक की सबसे बहुमूल्य नीति है। अगर छात्रों को विश्वास हो जाता है अपने शिक्षक पर तो शिक्षक उससे डबल मेहनत करता है, अच्छी बातें ही ज़्यादा से ज़्यादा अपने छात्रों को बताने का प्रयास करता है, क्योंकि छात्रों का उस पर एक विश्वास होता है। वैसे शिक्षक बताता हमेशा है, लेकिन छात्रों का विश्वास होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो ऑप्शन नंबर फोर राइट होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की ओर बढ़ते हैं कि परिकल्पना को बार बार परीक्षण करने से गलत नहीं पाया जाता है तो वह है एक सिद्धांत, कानून, खोज, मूल संकल्पना। तो देखिए परिकल्पना को अगर आप बार बार परीक्षित करते हैं, बार बार उसका निरीक्षण करते हैं और वो गलत नहीं पाई जाती है, तो क्या होता है कि वो सार्वभौमिक रूप से सत्य प्रतीत होने लगती है या सत्य प्रतीत हो जाती है, तो वहाँ पर उसे क्या बोलते हैं, वो सिद्धांत बन जाता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाती है, फिर वो राइट आंसर होगा option number first. Next question है कि निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त शिक्षण विधि कौन सी है? विचार गोष्ठी एवं श्रुतलेख, श्रुतलेख एवं दिया गया कार्य, विचार गोष्ठी एवं कार्य योजना, व्याख्यान एवं श्रुतलेख। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर थ्री है विचार गोष्ठी एवं कार्य योजना एक सबसे उपयुक्त शिक्षण विधि है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका थ्री करेक्ट हो जाएगा, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। इस शिक्षण विधि में होता क्या है कि छात्र जो होते हैं वो परस्पर विचारों का आदान प्रदान करके अपने ज्ञान की वृद्धि करते हैं, ठीक है। यह विधि शिक्षा के आप समझ लीजिए जो कृत्रिम वातावरण को समाप्त करने तथा शिक्षा को जीवन से संबंध स्थापित करने हेतु महत्वपूर्ण है। प्रारंभ में इसका प्रयोग छात्रों द्वारा किए जाने वाले, जैसे कोई गृह कार्य दिया गया तो गृह कार्य के लिए किया जाता है, जिसमें योजना बनाना, शारीरिक श्रम करना, ये सब कुछ निहित होता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री राइट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो देखिए green house gas carbon dioxide है, नाइट्रस ऑक्साइड है, हीलियम नहीं है, मीथेन है। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट लगाइएगा, ये आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि ध्वनि प्रदूषण मापन किस इकाई द्वारा किया जाता है। देखिए ध्वनि प्रदूषण मापन एक साइंस का क्वेश्चन है, ईवीएस में पूछा गया है।
2016 में पूछा गया ये क्वेश्चन, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू डेसीबल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस स्थलाकृति निर्-, का निर्माण हिमानी द्वारा मतलब हिमनद द्वारा हुआ है। तो देखिए जो यू आकार की घाटी है उनका निर्माण हिमनद मतलब हिमानी द्वारा हुआ है और इसका आकार अंग्रेजी के यू की तरीके है, इसलिए इसे यू आकार की घाटी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर टू राइट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की ओर बढ़ते हैं कि निम्न नदियों में से कौन सी नदी बंगाल में गिरती है। चार ऑप्शन है ताप्ती, सुवर्णरेखा, नर्मदा, सिंधु। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर टू है सुवर्णरेखा, जो छत्तीस सॉरी झारखंड राज्य में बहने वाली एक पहाड़ी नदी है जिसको आप स्वर्णरेखा भी कहते हो, तो यही नदी जो है बंगाल की खाड़ी में गिरती है। बाकी जो ताप्ती, नर्मदा और सिंधु हैं ये नदी आपके अरब सागर में गिरने वाली है। तो ऑप्शन नंबर टू राइट हो। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए, अच्छा क्वेश्चन है कि राकेश कक्षा पाँच पर्यावरण विज्ञान शिक्षक द्वारा दिए गए कार्य को समय से प्रस्तुत नहीं करता है, अतः सबसे उपयुक्त सुधारात्मक उपाय इसमें से क्या हो सकता है। तो ये सब क्या है कि आपकी सोच पे डिपेंड करता है कि आपको छात्रों को कभी कोई ऐसा दंड नहीं देना है या कभी कोई ऐसी उनके साथ बात नहीं करनी है जिससे उनको कुछ गलत लगे या उनका कोई नुकसान हो। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं कि प्रधानाध्यापक की जानकारी में लाना, तो ये सबसे उपयुक्त या सुधारात्मक उपाय नहीं है कि हो सकता है प्रधानाध्यापक उसे डांट दे, मार दे, तो ये दिक्कत हो जाएगी। फिर खेल की कक्षा में जाने पर प्रतिबंध लगाना, आप छात्र पर किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं लगा सकते। क्वेश्चन थ्री है कि उसकी अनियमितताओं के कारण या कारणों को जानकर उसे सही मार्गदर्शन देना। तो एक जो शिक्षक है उसका लिए सबसे सुधारात्मक उपाय यही हो सकता है कि उसको देखना है कि उस बच्चे ने काम क्यों नहीं किया है, तो उन कारणों को जानना और उसे फिर उसी के हिसाब से उसका मार्गदर्शन करना, जिससे आगे चल के वो अपने काम को पूरा करके लाए। तो ये इसका सही सबसे उपयुक्त सुधारात्मक उपाय हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट हो जाएगा इसका। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगर हम थर्टी सिक्स की बात करें कि भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था। देखिए डायरेक्ट आपसे पूछा जाए कि भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था, तो आपको स्थायी अध्यक्ष ही बताना है, जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को बनाए गए थे। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन में अस्थायी सदस्य पूछते, अस्थायी अध्यक्ष सॉरी पूछ दे, फिर ऑप्शन आपको वहाँ पे सच्चिदानंद सिन्हा मिलेगा, जिनको नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को बनाया गया था। तो ये राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की ओर बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस प्रकार के न्याय की बात नहीं की गई है।
देखिए, जो आपका प्रस्तावना है भारत का, उसमें लोकतांत्रिक जैसे न्याय की बात नहीं की गई है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक की बात की गई है, लेकिन लोकतांत्रिक न्याय की बात नहीं की गई है। तो right option option number first हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो जो भारतीय लोकतंत्र के आदर्श हैं उनको हम अपने भारतीय संविधान के प्रस्तावना में देख सकते हैं, option number first. Question number thirty nine, second last question आज का, कि संविधान की प्रस्तावना में भारत को निम्नलिखित में से किस रूप में घोषित किया गया है? तो जो भारत का संविधान है उसकी प्रस्तावना में भारत को एक प्रभुता संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष, ठीक है, घोषित किया गया है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, एक प्रभुता संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस की बात करते हैं कि भारतीय संविधान पूर्णता किस तिथि को लागू हुआ था। देखिए यहाँ पे पूर्णता बात की जा रही है, तो भारतीय संविधान पूर्णता छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था, ऑप्शन नंबर फोर। तो दोस्तों ये रहे आज आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट ईवीएस से संबंधित 20 क्वेश्चन, जो आपके 1000 एमसीक्यू सीरीज के 40 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। इसी तरीके से हम डेली अपने एक वीडियो में, जो आपका 10 से 15 मिनट का वीडियो होगा, उसमें कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं जो आपके 20 या 20 से ऊपर होंगे। और ये सारे के क्वेश्चन आपके जो होंगे वो प्रीवियस ईयर पे डिपेंड होंगे, प्रीवियस ईयर वाले होंगे और आपके एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट होंगे। तो अगर पिछला वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसे जाकर देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जैसे आपको डेली थोड़े समय के लिए आप पढ़ाई के टच में बने रहें और आपको आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड क्वेश्चन मिलते रहें। अगर आप इस क्वेश्चन की पीडीएफ को डेली अपने आप सॉल्व करना चाहते हो तो नीचे telegram channel का लिंक दिया गया है, उसको आप क्लिक करिए, वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए। लगभग 700 से ज़्यादा जो है लोग जुड़े हुए हैं। तो अगर आप डेली पीडीएफ को पहले सॉल्व करना चाहते हैं, उसके बाद वीडियो देखना चाहते हैं, तो आप वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। साथ में आपको वहाँ पर बहुत सारी पीडीएफ जो UP TET 2021 या सुपर टेट 2021 से संबंधित होती हैं वो मैं प्रोवाइड कराता रहता हूँ। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पे फिर से बोल रहा हूँ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं, धन्यवाद।